पहले हम देख लेते हैं आज के वीडियो में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। आज के इस वीडियो में हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है 8.2 measuring the rate of motion. Hindi में इसका नाम है गति के दर का मापन। उसके बाद हम देखेंगे एग्जाम्पल 8.1 को कि जो हमने पढ़ा है रेट ऑफ वेलोसिटी के लिए वो इसमें अप्लाई होता है या नहीं होता। उसके बाद हम बात करेंगे 8.2.1 स्पीड विद डायरेक्शन, यानी कि दिशा के साथ चाल। फिर उसके बाद हम आते हैं इन क्वेश्चंस पर, जो ये क्वेश्चंस किताब में ही लिखे हुए हैं। इन क्वेश्चंस को हम सॉल्व करके देखेंगे कि जो हमने पढ़ा है उसके अकॉर्डिंग हम ये क्वेश्चन सॉल्व कर पाते हैं या नहीं। उसके बाद एग्जाम्पल 8.2 पर और 8.3 पर, जो कि रेट ऑफ MOTION से रिलेटेड हैं। यूनिफॉर्म MOTION और नॉन यूनिफॉर्म MOTION को समझने के बाद हम अगले टॉपिक पे आते हैं और वो टॉपिक है measuring the rate of motion, गति की दर का मापन। इस टॉपिक को समझने से पहले हम दो ऐसे वर्ड्स की बात करते हैं जो टॉपिक में आए हुए हैं। रेट, हिंदी में इसको बोलेंगे दर। गति की दर क्या चीज है, यानी MOTION की रेट क्या है, इसको समझने से पहले हम इस शब्द को समझते हैं कि रेट या दर ये क्या होती है। आप लोग मार्केट जरूर गए होंगे, जब मार्केट गए होंगे तो कुछ एक सेंटेंस आपके कानों में जरूर पड़े होंगे। उस सेंटेंस को एक बार समझते हैं। इन सेंटेंस को थोड़ा सा समझते हैं। रेट ऑफ शुगर, चीनी की दर, दर, भाव, रेट, ये तीनों एक ही चीजें हैं। जब हम किसी कहीं दुकान पर चीनी की रेट पूछते हैं तो कुछ ऐसा आंसर मिलता है, पचास रुपए की एक किलो, ऐसा कुछ रेट मिलती है। रेट ऑफ मिल्क, दूध की रेट क्या है, साठ रुपए का एक लीटर। रेट ऑफ बनाना, केले का भाव पचास रुपए का एक दर्जन। रेट ऑफ क्लोथ, कपड़े की रेट दो सौ रुपए का एक मीटर। इन सभी में ऐसी क्या चीज है जो कॉमन है, ऐसी क्या है जो सब में है? अगर हम ध्यान से देखते हैं तो एक चीज जो सब जगह कॉमन है वो है एक।
सभी में जो भी चीज़ मेजर की गई है वो वन मेजर की है। वन किलोग्राम हो सकता है, वन मीटर हो सकता है, वन सेंटीमीटर हो सकता है, वन डजन हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन वो होगा वन। इस वन के लिए जो चीज़ होती है वही रेट होती है। तो हम रेट को डिफाइन कर सकते हैं, कोई भी क्वांटिटी अगर हम मेजर करें और वो वन के लिए मेजर करेंगे तो वो उस क्वांटिटी की रेट कहलाएगी। इस वन को लिखने का तरीका है, या तो इसको हम बोलते हैं यूनिट, हिंदी में इसको बोलते हैं इकाई, यूनिट या इकाई। तो जब भी कोई क्वांटिटी हम मेजर करने वाले हैं लेकिन उसको मेजर करते समय उसका अमाउंट सिर्फ वन लिया, वन याद रखिए, वन किलोग्राम नहीं, वन मीटर नहीं, वन सेंटीमीटर नहीं, यूनिट उसकी कुछ भी हो सकती है लेकिन उसका अमाउंट जो होगा वो वन होगा। तो जब भी हम वन लेंगे तो इस तरह की क्वांटिटी को ही हम रेट बोलेंगे। तो रेट की डेफिनेशन हम दे सकते हैं, किसी भी क्वांटिटी को अगर यूनिट अमाउंट के लिए डिफाइन किया जाता है तो उसको हम रेट कहते हैं। Rate is defined as amount for unit. अब यहाँ पर इस डेफिनेशन को समझने के लिए ये ध्यान देना जरूरी है, 50 वो अमाउंट है और 1 किलोग्राम वो यूनिट है, 60 वो अमाउंट है, 1 लीटर वो यूनिट है। तो उसी तरह से किसी भी इकाई मात्रा के लिए किसी राशि को अगर परिभाषित किया जाता है तो वो उसकी दर कहलाती है। तो रेट जहां पर आए तो हमें ये समझ जाना है वहां पर कुछ ना कुछ ऐसा होगा जो यूनिट या इकाई या वन होगा। अब हम आते हैं MOTION में रेट क्या चीज है। सबसे पहले हम बात करते हैं यूनिफॉर्म MOTION की। यहां पर हम बात कर रहे हैं यूनिफॉर्म MOTION या एक समान गति की। यहां पर ओ रेफरेंस पॉइंट है, तीन पॉइंट है A B C. Uniform motion की खास बात है सेम टाइम में सेम डिस्टेंस। टाइम यहां पर सब जगह 5 सेकेंड, 5 सेकेंड, 5 सेकेंड है। Distance is also 10 metre, 10 metre, 10 metre. और डायरेक्शन की जहां तक बात है, स्ट्रेट लाइन MOTION में हम एक ही तरफ चल रहे हैं तो डायरेक्शन सब जगह सेम रहेगी। तो हम यहां लिख सकते हैं 5 सेकेंड में 10 मीटर इस तरह से यह ऑब्जेक्ट चलता है।
Distance covered in 5 second is 10 metre. Rate में हम जानते हैं रेट तभी होती है जब वो यूनिट के लिए डिफाइन होती है। अब यहाँ पर 5 सेकेंड में 10 मीटर है तो ये तो रेट हो नहीं सकती, और अगर इसको हमें रेट में कन्वर्ट करना है तो ये 5 सेकेंड में 10 मीटर नहीं होना चाहिए, ये होना चाहिए 1 सेकेंड में, यानी कि यूनिट टाइम में। तो हम इसको distance covered in 1 second calculate करते हैं। हम देख सकते हैं अब एक सेकेंड में जो डिस्टेंस ट्रेवल होगी वो 2 मीटर होगी, और रेट क्या है, एक में डिफाइन होने वाली चीज, यानी कि यूनिट अमाउंट में जो चीज डिफाइन होगी वही होगी रेट। तो ये है, ये है रेट। तो रेट जो है उसको यहां पर हम बोलते हैं speed. Distance cover in unit time, 1 second means unit time, distance covered in unit time is speed. इसी को हम बोलते हैं रेट ऑफ MOTION. यहां हम देखते हैं rate of motion, distance cover in unit time. याद कीजिए इस 1 को हम यूनिट लिख सकते हैं, तो distance cover in unit time, और इसी का नाम है स्पीड। हिंदी में गति की दर, इकाई समय में तय की गई दूरी, इस एक को हम इकाई बोलते हैं और इसका नाम है चाल। तो ये हुई स्पीड की डेफिनेशन। एक और इंपॉर्टेंट चीज यहां पर, जब हमने distance cover in 5 second से distance cover in 1 second निकाला तो हमने क्या किया, 10 मीटर है डिस्टेंस, 5 मीटर है टाइम। हमने डिस्टेंस और टाइम को डिवाइड करके इसको कैलकुलेट किया, तो इसका फॉर्मूला होगा distance upon time, that is rate, और रेट को हम बोलते हैं स्पीड। तो इस तरह से हम स्पीड या चाल को परिभाषित कर सकते हैं। रेट ऑफ MOTION ये होगी speed. Definition distance cover in unit time, formula distance upon time. यहां से हम स्पीड की यूनिट भी निकाल सकते हैं। ऊपर डिस्टेंस, नीचे टाइम। डिस्टेंस की यूनिट होती है मीटर, टाइम की यूनिट होती है सेकंड। तो ये है MOTION की रेट। तो MOTION की रेट समझने के लिए पहले रेट समझना है, और फिर रेट समझने का मतलब है एक सेकंड में कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करेगी, वही है स्पीड। और यह है स्पीड का फॉर्मूला और स्पीड की unit system. Rate of motion की बात को कंटिन्यू करते हैं, लेकिन अब हम बात करेंगे नॉन यूनिफॉर्म MOTION की।
यहां हम बात कर रहे हैं नॉन यूनिफॉर्म MOTION मींस असमान गति। समझ सकते हैं ओ से लेकर ए तक का टाइम 5 सेकंड, ए से बी 5 सेकंड, बी से सी 5 सेकंड, टाइम हर जगह सेम है। डायरेक्शन की बात करते हैं, डायरेक्शन हम यहां पर सब जगह सेम मान लेते हैं। स्ट्रेट लाइन MOTION है, सभी की डायरेक्शन लेफ्ट से लेकर राइट। डिस्टेंस की बात करते हैं, ओ से A distance travelled 10 metre, A से बी 5 मीटर, बी से सी 15 मीटर। तो देखने से पता चलता है कि हर जगह डिस्टेंस अलग-अलग है, इसका मतलब ये MOTION नॉन यूनिफॉर्म MOTION है। अब बात करते हैं रेट की। चूंकि हम अब रेट निकालना जानते हैं, रेट है स्पीड, स्पीड का फॉर्मूला है डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो हम देख सकते हैं ओ से लेकर ए तक के लिए अगर हमें रेट निकालना है तो डिस्टेंस अपॉन टाइम यानी टेन अपॉन फाइव, ए से बी के लिए निकालना है तो फाइव अपॉन फाइव और बी से सी के लिए निकालना है तो फिफ्टीन अपॉन फाइव। तो यहां पर हमने देखा तीनों केस में अलग-अलग स्पीड आ रही है। चूंकि स्पीड अलग-अलग है इसीलिए हम कहते हैं ये MOTION असमान है या नॉन यूनिफॉर्म है। लेकिन अगर कोई हमसे कहे कि ओ से लेकर सी तक की टोटल स्पीड कितनी है तो हम कोई एक डिजिट तो नहीं बता सकते, तो ऐसे केस में हम उनका एवरेज निकालते हैं। तो एवरेज किस तरह से निकलता है वो समझते हैं। ये हम जानते हैं स्पीड का फॉर्मूला है डिस्टेंस अपॉन टाइम, लेकिन यहां पर डिस्टेंस अलग-अलग तीन डिस्टेंस है तो हम टोटल डिस्टेंस लेंगे, अलग-अलग तीन टाइम है तो टोटल टाइम लेंगे। तो उसी फॉर्मूले को हम थोड़ा सा एक्सपेंड करके लिखेंगे। फॉर्मूला हो जाएगा total distance upon total time. तो एवरेज स्पीड, एवरेज स्पीड का फॉर्मूला हो जाएगा distance upon time. Total distance को एस से रिप्रेजेंट किया है, टाइम को टी से रिप्रेजेंट किया है। यूनिट सिस्टम वही होगा जो स्पीड का था, मीटर अपॉन सेकेंड। तो ये केस हुआ एवरेज स्पीड निकालने का केस। हमने MOTION की रेट पढ़ी यानी कि गति की दर, और उस दर को निकालते समय हमने हमेशा MOTION को एक ही डायरेक्शन में चलाया और डिस्टेंस को टाइम से डिवाइड करके हमने रेट निकाल ली, और रेट का एक नाम भी हमने दे दिया, वो है स्पीड, हिंदी में जिसे कहते हैं चाल। लेकिन क्या हो अगर डिस्टेंस के साथ डायरेक्शन भी हमें अलग-अलग दी जाए, तो ऐसे केस में स्पीड के साथ डायरेक्शन भी मेजर करनी पड़ेगी। यही है हमारा अगला टॉपिक, दिशा के साथ चाल। सबसे पहले हम बात करते हैं स्पीड और उसके फॉर्मूले की।
हम यहाँ देख सकते हैं speed equal to distance upon time. हमारी समस्या है, अगर ऑब्जेक्ट स्ट्रेट चलते हुए वापस थोड़ी देर के लिए पीछे आया तो उस समय उस डिस्टेंस का हम क्या करेंगे। हमने डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट दो चीज़ें पढ़ी हैं। हमें याद है डिस्टेंस क्वांटिटी में हम सिर्फ पाथ लेंथ जोड़ते हैं, जितनी लंबाई ऑब्जेक्ट ने चली हम वो सारी ऐड कर लेते हैं। लेकिन डिस्प्लेसमेंट वाले केस में हम इनिशियल और फाइनल बस दो ही पॉइंट लेते हैं और उन दोनों पॉइंट के बीच की डिस्टेंस ही मेजर करते हैं। तो सोचिए, अगर इस डिस्टेंस को हमें डायरेक्शन के साथ इंक्लूड करना है तो फर्क सिर्फ एक होगा कि ये फिर डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा। तो अगर हम डिस्टेंस की जगह डिस्प्लेसमेंट ले लें तो उस केस में ये रेट होगी और इस रेट में स्पीड के साथ साथ डायरेक्शन भी इंक्लूड हो जाएगी। लिखने का तरीका कुछ ऐसा होगा। यहां पर हमने लिखा है डिस्टेंस के साथ डायरेक्शन इंक्लूड कर दी, बाकी सब कुछ ऐसा ही है। डिस्टेंस के साथ डायरेक्शन इंक्लूड करने का मतलब है ये अब हो गया है विस्थापन यानी कि डिस्प्लेसमेंट। तो हम देख सकते हैं डिस्टेंस की जगह यहां पर आ चुका है डिस्प्लेसमेंट। तो ये एक दूसरा तरीका है जब MOTION की हम रेट भी निकाल रहे हैं और उसके साथ हमने डायरेक्शन को भी इंक्लूड किया हुआ है। लेकिन इससे एक फर्क पड़ा, क्या इसको हम स्पीड कह देंगे? नहीं, इसका भी अब नाम बदल जाएगा, ये स्पीड नहीं होगा, ये होगा वेलोसिटी। तो ये फॉर्मूला है वेलोसिटी का फॉर्मूला जिसमें डिस्टेंस और डायरेक्शन साथ-साथ हैं, और ये फॉर्मूला है स्पीड का फॉर्मूला जिसमें सिर्फ डिस्टेंस ही हमने कंसीडर कर रखा है। तो हमेशा ध्यान रखना है जब भी हम यूनिफॉर्म MOTION या नॉन यूनिफॉर्म MOTION की बात कर रहे हैं, जब जब सिर्फ हम डिस्टेंस का चेंज देखेंगे तो हम स्पीड कैलकुलेट करेंगे। जब डिस्टेंस के साथ डायरेक्शन भी इंक्लूड करेंगे, मींस डिस्प्लेसमेंट लेंगे, तो उस केस में वो वेलोसिटी कहलाएगी। और फॉर्मूला सेम होने की वजह से इसका यूनिट सिस्टम भी मीटर अपॉन सेकंड ही होता है, जो कि स्पीड का होता है। वेलोसिटी वाले केस में एक फॉर्मूला हम नोट कर सकते हैं जो कुछ क्वेश्चंस में काम में आता है। यहां हमने लिखा है अगर कोई MOTION स्ट्रेट लाइन है और उसमें वेलोसिटीज की वैल्यू यूनिफॉर्म है, यानी वेलोसिटी बढ़ रही हो सकती है लेकिन वो सारी की सारी यूनिफॉर्म है, 5, 10, 15, 20 इस तरह से, और वहाँ पर बहुत सारी वेलोसिटीज़ हमारे पास हैं और हमें एवरेज निकालना हो तो हम इनिशियल और फाइनल को ऐड करके टू से डिवाइड करके उसका एवरेज निकाल सकते हैं। हमारे पास एक से ज़्यादा वेलोसिटीज़ हैं तो सबसे पहली वाली और सबसे बाद वाली उन दोनों को ऐड करेंगे, टू से डिवाइड करेंगे और हम उसका एवरेज निकाल सकते हैं। लेकिन याद रखना है, ये फार्मूला सिर्फ तभी काम करेगा जब वेलोसिटीज़ की वैल्यू यूनिफॉर्म हो। ऐसे सवाल में जहां पर अलग-अलग टाइम पर अलग-अलग वेलोसिटीज़ हैं तो उनके लिए जो फार्मूला काम करेगा वो है total displacement upon total time करके ही हम उनकी एवरेज वेलोसिटी निकालेंगे।